जब कभी भी दुबई का नाम हमारे सामने आता है तो यह शहर अपनी बड़ी इमारतों, शानदार शॉपिंग मॉल, वास्तुकला और शानदार नाइटलाइफ़ के लिए जाना जाता है। दुबई को सिटी ऑफ़ गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि दुबई शहर के इस विकास में गोल्ड से जुड़े बिजनेस का बहुत बड़ा योगदान रहा है, जहां दुनिया की सारी बड़ी कंपनियों के ऑफिस और बड़े शोरूम मौजूद हैं। दुबई में गोल्ड सूक करके एक एरिया है जहां करीब 500 से 1000 के बीच छोटी बड़ी दुकानें हैं, जहां रोज़ाना हज़ारों किलो गोल्ड का बिजनेस होता है। यहां पर ज्वेलरी को लेकर दुनिया के बड़े ट्रेड फेयर का आयोजन होता है, जहां दुनिया के बड़े बिजनेस ग्रुप यहां भाग लेते हैं। दुबई में साउथ अफ्रीका से रॉ मटेरियल यानी कि कच्चा माल लाया जाता है और आभूषण तैयार करके दुनिया भर के देशों में बेचा जाता है, जिसमें मुख्य रूप से चीन और भारत भी शामिल हैं। दुबई दुनिया के करीब 29 परसेंट गोल्ड ट्रेड का भागीदार है और गोल्ड सूक में तकरीबन 1200 टन सोने का व्यापार होता है। इस वीडियो को देखने के बाद आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दुबई को सिटी ऑफ़ गोल्ड क्यों कहा जाता है। दुबई यहाँ दुनिया में सबसे सस्ता सोना मिलता है और सोने की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी होती है। दुबई स्थित Deira सिटी सेंटर में दुनिया भर से लोग सोना खरीदने पहुंचते हैं। यहाँ दुनिया का सबसे सस्ता सोना मिलता है। दुबई में सोने की खरीद पर, ख़ास तौर पर सोने की ईंट या बिस्कुट की खरीद पर किसी भी तरह की इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगाई जाती। ऐसे में दुबई में सोने के कारोबारी दुनिया के किसी भी देश से टैक्स फ्री सोना मंगाते हैं और उससे ज्वेलरी तैयार करते हैं। यहाँ ज्वेलरी पर भी मामूली टैक्स ही लगाया जाता है। दुनिया के विभिन्न देशों से दुबई घूमने आने वाले पर्यटक यहाँ से सोने की ज्वेलरी खरीदना काफ़ी पसंद करते हैं। यह ज्वेलर्स भी इंपोर्ट ड्यूटी में मिली इस छूट का फ़ायदा ग्राहकों को कम दाम में ज्वेलरी बेचकर पहुंचाते हैं। दुबई में सोने की गुणवत्ता का भी खास ख्याल रखा जाता है। Dubai gold and jewellery group के चेयरमैन के मुताबिक दुबई में सोने की गुणवत्ता पर विशेष ध्यान रखा जाता है। वहीं यहाँ सोने की खुदरा कीमत में भी काफ़ी पारदर्शिता रखी जाती है। दुबई में कुल 804 ज्वेलरी स्टोर रजिस्टर्ड हैं। दुबई नगर निगम ने नौ इंस्पेक्टरों की नियुक्ति की हुई है। इनमें से चार का काम सिर्फ सोने की गुणवत्ता की जांच करना है। ये इंस्पेक्टर आए दिन नियमित तौर पर ज्वेलर्स के सोने की गुणवत्ता की जांच करते रहते हैं। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि दुबई में सोना इतना सस्ता क्यों है और यहाँ का सोना इतना शुद्ध कैसे होता है, क्योंकि यहाँ की सरकार इस पर बारीकी से नज़र रखती है। इसलिए यहाँ घूमने आने वाले पर्यटक भी बड़े पैमाने पर यहाँ सोना खरीदना पसंद करते हैं। यदि आप भी दुबई घूमने आए हैं और यहाँ से सोना खरीद कर भारत लेकर आना चाह रहे हैं तो ड्यूटी फ्री सोना लाने की सीमा और उससे जुड़ी कुछ जानकारियाँ भी जान लीजिए। अक्सर यह देखने और सुनने को मिल जाता है कि एयरपोर्ट पे सोना लेकर आने वाले को अथॉरिटीज़ ने रोक लिया है और इन्हीं कारणों से आप सोना लेकर आने में हिचकते हैं। तो आइए आज हम जानेंगे आप कितना सोना लेकर आ सकते हैं जो कानूनी रूप से बिल्कुल सही होगा।
अगर आप विदेश में एक वर्ष या उससे अधिक रह चुके हैं तो जनाब आप पचास हज़ार तक का सोना बिना किसी ड्यूटी शुल्क के अपने देश ला सकते हैं। और वहीं विशेष छूट के तहत महिलाएं एक लाख रुपए तक का सोना बिना किसी ड्यूटी शुल्क के ला सकती हैं। अब ज़रा ठहरिए, सोने के सिक्के और बिस्कुट इत्यादि नहीं होते हैं ड्यूटी फ्री। बहुत लोग अक्सर ये सोच बैठते हैं कि सोने के सिक्के और बिस्कुट ड्यूटी फ्री होते हैं। अगर आप भी यह सोच रहे हैं तो इसका जवाब है नहीं। दरअसल ड्यूटी फ्री कानून सिर्फ और सिर्फ सोने के आभूषणों पे ही होती है। और अगर आप सिक्के या बिस्कुट साथ ला रहे हैं तो ड्यूटी शुल्क देने के लिए तैयार रहिए। यहाँ एक बात ध्यान देने वाली है कि ड्यूटी शुल्क आपको तब चुकाना होता है जब आपके द्वारा लाया गया सोना निर्धारित कीमत से ज़्यादा होता है और आप एक किलो से अधिक सोना भी नहीं ला सकते, तो इन बातों का भी ख्याल रखें। यदि आप सोने को विदेश से खरीद कर ला रहे हैं तो खरीदे गए सोने का उस रसीद को हमेशा अपने साथ रखें। यह रसीद आपको कस्टम और एजेंसियों द्वारा किए जाने वाले पूछताछ में मदद करेगी और उससे सोने की कीमत का भी आसानी से पता चलता है। अब एक काम की बात यह भी है कि आप बेकार की अफवाहों पे ध्यान न दें। विभिन्न लोगों का यह मानना होता है कि पहने हुए आभूषणों पे कोई चार्जेस नहीं लगते, लेकिन ये गलत है। वो आभूषण भी ड्यूटी शुल्क के दायरे में आते हैं। अगर आप विदेश से वापस लौट रहे हैं तो कस्टम को अपने पहने हुए गहने की जानकारी दें, भले ही वो एक छोटी सी अंगूठी ही क्यों ना हो। तो अब अगर आप अरब देशों से आ रहे हैं और आपको अपने साथ सोना भी लाना है तो ऊपर लिखे गए हर बातों का ध्यान ज़रूर रखें। और अब चलते चलते दुबई के बारे में आपके क्या ख्याल हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। साथ ही नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि आपको वीडियो मिले सबसे पहले। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
आपकी स्क्रीन पर दो और वीडियो दिख रही हैं। देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें। दोनों वीडियो काफ़ी रोचक हैं।